आयुष्मान भारत की सच्चाई क्या है, वो हम रखना चाहते हैं। और संक्षिप्त में मैं बता दूं कि आयुष्मान भारत निजी कंपनियों के लिए एक संजीवनी है। आयुष्मान भारत निजी कंपनियों को, निजी बीमा कंपनियों को, निजी अस्पतालों को एक चिरंजीवी का टैबलेट है। और ये क्यों है मैं आपको बताऊंगा। पहली बात, हमारे प्रधानमंत्री दावा करते हैं कि ये दुनिया का सबसे बड़ा स्वास्थ्य परियोजना है और उन्होंने कहा है कि करीब 10 करोड़ परिवार इससे लाभान्वित होंगे। आयुष्मान भारत के क्रियान्वयन के बाद करीब 10 करोड़ गरीब परिवारों को स्वास्थ्य सुरक्षा मिलेगा, ये प्रधानमंत्री का कहना है। पर जो उन्होंने कहा नहीं है और जो सरकारी आंकड़ों बताते हैं कि इस साल अगर आप सभी राज्य सरकारों की जो परियोजनाएं हैं और केंद्र सरकार की राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना है जो यूपीए के कार्यकाल में शुरू किया गया था 2008 में, अगर ये सब परियोजनाओं को आप जोड़ें तो कुल मिलाकर आज भी हमारे देश में 11 करोड़ परिवार को ये सुविधा प्राप्त है। तो प्रधानमंत्री का कहना कि मैं 10 करोड़ परिवारों, गरीब परिवारों को लाभ पहुंचा रहा हूं आयुष्मान भारत के द्वारा, ये बिल्कुल एक खोखला है, क्योंकि आज भी राज्य सरकारों की परियोजनाओं के द्वारा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के द्वारा, आरएसबीवाई ऐसा कहा जाता है, 11 करोड़ परिवार आज भी उनको ये सुविधा प्राप्त है। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात प्रधानमंत्री कहते हैं, और अभी अपने चुनावी अभियान में ये बार-बार वो दोहराते हैं, अभी-अभी झारखंड में भी उन्होंने कहा था कि हर परिवार को हर साल 5 लाख रुपया का इलाज वो सुविधा उनको प्राप्त होगा। यानी कि सभी किसी परिवार अस्पताल जा सकता है और उनको पांच लाख रुपए तक जो खर्चा है वो आयुष्मान भारत योजना के द्वारा वो पूरा किया जाएगा।